तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप ले लेंगे एक पॉलीथीन नीचे में रख, रखने के लिए और उसके बाद आप सीमेंट का मिक्सचर बना लेंगे। सीमेंट का रेशियो रहेगा वन पार्ट सीमेंट और थर्ड पार्ट सेंट रहेगा और अच्छे से आप मिक्स कर रहे, कर लेंगे इसको। उसके बाद मैंने मजबूती के लिए इसमें जाली का, लोहे का जाली का टुकड़ा रखा है और सारे तरफ सीमेंट का मिक्सचर हम मिला रहे हैं। और ध्यान रखिएगा कि जो मैंने लोहे का जो जाली रखा है वो बीच में आ जाए। ऐसे हमने बना रहा है। सभी तरफ सीमेंट का मिक्सचर को हम मिला रहे हैं। और अब हम रॉक डिज़ाइन बनाने का कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले हम हाथ से ये पत्थर डिज़ाइन बना रहे हैं और इसके लिए हाँ आप देख रहे हैं कि हमने सीमेंट का मिक्सचर लिया है और ये इस टाइप का पत्थर बनाने की कोशिश हम कर रहे हैं। और हम ऐसा बनाएं कि वहाँ से पानी बिल्कुल भी लीकेज ना हो। अब एक चम्मच की सहायता से हम यहाँ डिज़ाइन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। कोशिश कर रहे हैं कि पत्थर जैसा होता है वैसे बनाने की कोशिश हम कर रहे हैं। उसके बाद हम काला वाला जो पत्थर होता है उसको हल्का सा तेज़ गर्म किए हैं। गर्म करने के बाद ये परत दर निकल जाता है। उसके बाद हम इसको डिज़ाइन दे रहे हैं। धीरे धीरे सारे पत्थर के टुकड़े को हम सीमेंट की सहायता से इसको जोड़ रहे हैं। आप देख रहे हैं कि हम ऐसा डिज़ाइन यहाँ पे बना रखा है। धीरे धीरे सारे पत्थर के टुकड़े को हम चिपका रहे हैं। आ, हम सीमेंट का यूज़ किए हैं पत्थर चिपकाने के लिए, प्योर सीमेंट का घोल का। अब पेंटिंग करने का वक्त आ चुका है। तकरीबन हम इसको एक सप्ताह तक पानी में डुबो के रखा हुआ था सजने के लिए। उसके बाद ही हमने पेंट किया है। पेंट करने के लिए हम सबसे पहले ये पत्थर डिज़ाइन में ब्राउन कलर सबसे पहले यूज़ किया है। उसके बाद ही बाद में हम टेक्सचर बनाएंगे। सभी तरफ हम ब्राउन कलर पहले लगाए हैं और मैं फैब्रिक कलर यूज़ करता हूँ पानी के साथ, तो अंदर तक ये सोख लेता है कलर को। उसके बाद टेक्सचर बनाने के लिए मैं वाइट कलर और हल्का सा ब्राउन कलर को मिक्स करके ये टेक्सचर पत्थर का बना रहा हूँ, जिससे बहुत ही सुंदर ये टेक्सचर पत्थर का तैयार हो रहा है।
धीरे धीरे सभी तरफ मैं टेक्सचर बना लिया। और, और फ्रेंड्स ये अपना mini landscape तैयार हो चुका है। और इसके लिए हमने एक सुंदर सा बुद्ध की मूर्ति तैयार किया है, तो नेक्स्ट video में आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.